क्या आप जानते हैं कि पांडु पुत्रों ने अपने ही पिता का मांस खाया था, लेकिन उन्हें ऐसा करने की जरूरत क्यों पड़ी? Mahabharata से जुड़ी यह घटना उस समय की है जब पांचों पांडवों के पिता पांडु की मृत्यु हुई और अपने पिता पांडु के शरीर का मांस पांडवों ने खाया। इस बात को जानने के लिए हमें पांडु के जीवित होने के समय में जाना होगा। इसके अनुसार पांच pandav युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव थे। इनमें से युधिष्ठिर, भीम और अर्जुन की माता कुंती थी और नकुल और सहदेव की माता माद्री थी। Why Pandavas eat dead body of Pandu? Pandu इन पांचों पुत्रों के पिता तो थे, लेकिन इनका जन्म पांडु के वीर्य तथा मातों के गर्भ से नहीं हुआ था, क्योंकि पांडु को किसी ऋषि ने श्राप दिया था कि अगर वो किसी भी स्त्री से शारीरिक संबंध बनाएगा तो उसकी मृत्यु हो जाएगी, जिसके कारण उन्होंने कभी भी कुंती और माद्री से शारीरिक संबंध नहीं बनाए थे। इसी कारण पांडु के निवेदन पर पांडवों की दोनों माताओं, माता कुंती और माद्री ने भगवान का आह्वान करके प्राप्त किए थे। जब पांडु की मृत्यु हुई तो उसके मृत शरीर का मांस पांचों भाइयों ने मिलकर खाया था। इसके पीछे का कारण पांडु की अपनी ही इच्छा का होना था। दरअसल पांडु खुद चाहते थे कि उनके पुत्र उनका मांस खाएं, क्योंकि pandav पुत्र पांडु के वीर्य से पैदा नहीं हुए थे, जिस कारण पांडु का ज्ञान कौशल उसके पुत्रों में नहीं जा पाया था। इसी कारण से पांडु ने अपनी मृत्यु से पूर्व ऐसा वरदान मांगा था कि उसके बच्चे उसकी मृत्यु के पश्चात उसके शरीर का मांस मिल बांटकर खाएं, जिससे उसका ज्ञान बच्चों में स्थानांतरित हो जाए।